Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है ना वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है, बिकॉज गाइस आज हम आपको बताने वाले हैं वो ऐसे bacterial infection कौन से हैं जो डॉग की बॉडी के अंदर हो जाते हैं और आपके डॉग को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट भी कर देते हैं। तो गाइस वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही ज़्यादा नॉलेजफुल होने वाली है। तो गाइस मैं आपसे आशा करता हूँ आप इस वीडियो का एंड तक देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे जो भी पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस सबसे पहली बीमारी है जिसका नाम है brucellosis, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी फोटोग्राफ नजर आ रही होगी। गाइस ये एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होती है जो dogs के अंदर हो जाती है। वैसे लार्ज एनिमल की भी ये बीमारी होती है। इसके अंदर गाइस स्पेशली देखा जाए तो यूवेटिस हो जाता है, यानी आइज के अंदर एक पार्ट होता है उसमें इन्फ्लामेशन हो जाती है और काइटिस प्रॉब्लम आ जाती है। और काइटिस मतलब क्या होता है, दोनों जो टेस्टिकल्स होते हैं जो मेल डॉग के होते हैं उनके अंदर स्वेलिंग हो जाती है। ये प्रॉब्लम भी आपके डॉग को फेस करनी पड़ सकती है। और फीमेल के अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपकी जो फीमेल है वो अबॉर्ट भी हो सकते हैं, यानी अबॉर्शन के केस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं इस बीमारी के अंदर। आगे जो गाइस बीमारी है, जैसा कि स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा आपको, leptospirosis. तो गाइस leptospirosis के ऊपर हमने पहले भी वीडियो बनाई हुई है, आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं और डीपली उसके बारे में जान सकते हैं। आज हम आपको बेसिक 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 चीज़ें बताने वाले हैं। तो गाइस जो leptospirosis जो बीमारी है ये एक इन्फेक्शियस डिजीज होती है, bacterial disease होती है, जो बेसिकली जो स्पाइरोचीट्स होते हैं उनके द्वारा ये जो leptospirosis है आपके डॉग के अंदर फैल जाती है। इसके अगर मैं सिम्टम्स की बात करूं तो गाइज आपको सबसे पहला सिम्टम देखने को मिलेगा लीवर और किडनी इन्फेक्शन हो जाएगा, यानी लीवर और किडनी पे डायरेक्ट इफेक्ट करेगा और किडनी फेल हो जाएगा। यानी काफ़ी लोग मेरे पास रिपोर्ट्स वगैरह भेजते हैं, वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब ये कुछ प्रॉब्लम हो गया। तो गाइज यार आप leptospirosis की तरफ सोच सकते हो। तो हमारे चैनल का मेन मोटिव यही है कि आपको नॉलेज देना, और हम आपको उतनी नॉलेज देंगे जो आपके लिए सफिशिएंट होती है। तो गाइज अगर ऐसा हो रहा है कि आपके जो डॉक्टर हैं आपको ये बता रहे हैं तो गाइज ये प्रॉब्लम हो सकती है। आप उनसे पूछ सकते हो कि कहीं मेरा डॉग leptospirosis से सफ़र तो नहीं कर रहा। एंड इसके अंदर गाइज वास्कुलाइटिस नाम की प्रॉब्लम भी हो जाती है, यानी जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनमें भी स्वेलिंग होनी स्टार्ट हो जाती है। तो गाइज कहीं ना कहीं इसमें आपकी ही गलती होती है। leptospirosis के लिए भी वैक्सीनेशन होती है, आप नहीं करवाते टाइम पे, बाद में आपको पछताना पड़ता है। तो गाइज वैक्सीनेशन तो मस्ट है यार, Deworming और वैक्सीनेशन तो आपको जरूर करवानी है अपने डॉग की, अगर आप अपने डॉग को हेल्दी रखना चाहते हो। तो गाइज आगे जो डिजीज है, जैसा कि स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, लाइम डिजीज। तो गाइज ये जो लाइम डिजीज क्या होती है, ये एक बोरेलिया एक, एक ऑर्गेनिज्म होता है उससे फैलती है। इसकी काफ़ी ज़्यादा स्पीशीज होती हैं। स्पेशली इसका स्प्रेड होने का जो मेन जो है वो है टिक्स। गाइज अगर आपके डॉग के ऊपर बहुत सारे टिक्स हैं तो गाइज ये जो बीमारी आपके डॉग के अंदर आ सकती है, लाइम डिजीज आ सकती है। इसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाई हुई है। इसके अंदर गाइज क्या होता है, आपके जो डॉग की एक्यूट डेथ हो जाती है, जैसे कि स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। और गाइज आपको इसके अंदर अर्थराइटिस में नजर आएगी, एनोरेक्सिया नजर आएगा, यानी आपके डॉग को भूख नहीं लगेगी, लिथर्जिक कंडीशन में चला जाएगा। और उसके अंदर गाइज आपको रैशेस नहीं सीन होंगे। लेकिन गाइज अगर ह्यूमन बींग्स की बात करते हैं, ह्यूमन बींग्स के अंदर लाइम डिजीज हो रही है तो उसमें आपको रैशेज नजर आ सकते हैं। लेकिन अगर आप dogs की बात करते हैं तो dogs के अंदर आपको रैशेज बिल्कुल भी नहीं नजर नहीं आएंगे। तो गाइस बेसिक बेसिक मैं बातें बता रहा हूं, मैं आशा करता हूं आप इस वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे, अच्छे से समझ रहे होंगे कि हम क्या आपको बताना चाह रहे हैं।
आगे जो गाइस डिजीज है, जैसा कि स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, कैनल कफ। तो गाइस ये एक रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होती है, तो गाइस इसके लिए भी वैक्सीनेशन आती है, आप इसकी भी वैक्सीनेशन जरूर करवाएं। बेसिकली गाइस कई बार क्या होता है, हम नॉर्मल वैक्सीनेशन शेड्यूल फॉलो कर लेते हैं, लेकिन इस कैनल कफ और कोरोना वाली को भूल जाते हैं। तो गाइस ये भी जरूर लगवानी है। इन्फेक्शियस रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो जाती है आपके डॉग को बहुत ज़्यादा, और स्प्रेड भी होता है। अगर मान लो आप एक ब्रीडर हो, आपके पास डॉग है, किसी डॉग को ये बीमारी हो जा रही है, तब गाइस बहुत सारे जितने भी जो डॉग्स होंगे आपके पास सब में फैल जाएगी, हाईली स्प्रेडेबल होती है ये बीमारी, बहुत ज़्यादा जल्दी स्प्रेड करती है। तो गाइस इसके बारे में आपको ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आगे जो गाइस डिजीज़ है, जैसा कि स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, ये गाइस एक कंडीशन है। डायरिया गाइस किसी भी सिचुएशन में हो सकता है कि अगर आप खान पान में चेंज कर रहे हो, इमीडिएटली चेंज कर रहे हो, तब ये डायरिया हो सकता है। अगर गाइस आपके डॉग की बॉडी के अंदर किसी भी टाइप का bacterial infection हो गया तब डायरिया हो सकता है। अगर मान लो उसको आपने जो भी जो खाना दिया है वो अच्छे से तैयार नहीं है या कच्चा है, जैसे हम वो कई बार रो एग दे देते हैं, कई बार रो चिकन दे देते हैं, तो वो भी एक लूज मोशन और वॉमिटिंग का रीज़न है। तो गाइस कोलेस्ट्रीडियम की कुछ स्पीशीज होती हैं, यानी एक bacterial infection ही इसके अंदर हम इसको इंक्लूड करके चलेंगे। कोलेस्ट्रीडियम की स्पीशीज बहुत सारी होती हैं, तो वो ये बीमारी करवा सकती है, वो इस कंडीशन को ला सकती है। एक बीमारी आती है गाइस एनरिकोसिस, जैसा स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा। तो गाइस ये बीमारी क्या होती है, ये भी एक जो गाइस ब्राउन टिक हो गए, आपने जैसे देखा होगा, जैसे आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा, ब्राउन टिक्स होते हैं गाइस आपके डॉग की बॉडी के ऊपर अगर ब्राउन टिक्स हैं तब ये बीमारी आ सकती है। इसके अंदर गाइस बेसिक सी बात है, फीवर होगा, बैक्टीरियल बीमारी है, अगर टिक से भी फैल रही है तो टेम्परेचर वैसे ही डॉग का जो है बढ़ जाएगा, वास्कुलाइटिस हो सकती है इसके अंदर। और गाइस स्पेशली एक एक पॉइंट है, काफ़ी ज़्यादा जब रिपोर्ट्स हम देखते हैं तो उसके अंदर जो ब्लड काउंट होता है बहुत ही ज़्यादा लो चला जाता है। तो गाइस इस प्रॉब्लम के अंदर भी जो ब्लड काउंट है बहुत ही ज़्यादा लो चला जाता है। तो गाइस मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, अगर इनमें से कोई भी इन्फेक्शन हो रहा है तो आपको गाइस कहीं से भी यूट्यूब वगैरह से वीडियो देख के उसका ट्रीटमेंट नहीं करना है। इमीडिएटली नियर बाय vet से कंसल्ट करो, उनसे अच्छा एक ट्रीटमेंट करवाओ। बिकॉज गाइस ये जितनी भी जो मैंने इन्फेक्शन आपको डिजीज़ बताई हैं, कई बार इतनी जानलेवा भी हो जाती हैं आपके डॉग के लिए। और गाइस एक vet के लिए अगर आप क्रॉनिक सिचुएशन में लेके जा रहे हो, यानी लंबे समय से वो उस बीमारी से सफ़र कर रहा है, तो गाइस उस vet के लिए वो बीमारी को ठीक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो गाइस कहीं ना कहीं उसकी जो डेथ का जो रीज़न होंगे वो आप ही होंगे। तो गाइस सोच लो, ठीक है, इन बीमारी के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कौन सी बीमारी थी। तो गाइस हमारा जो चैनल है आपको टाइम टू टाइम इन्फो देता रहता है। तो गाइज हम आशा करते हैं हम जो एफर्ट्स आपके लिए कर रहे हैं आपको पसंद आ रहा होगा। तो guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. और गाइज हमारे वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल को शेयर करें, ताकि सबकी हेल्प हो, कोई भी बंदा नहीं बचना चाहिए जो, जो डॉग ओनर ना हो। Thank you so much.